पुलिस की गाड़ी में अगर तसकरी की शराब पकड़ी जाए तो सुनने में एटपटा तो लगे गाई और वो भी गाड़ी अगर किसी पुलिस अदिक्षक के नाम हूँ जी हां हम बात कर रहे हैं बिहार के अरवल में पकड़ी गई एक स्विफ डिजाएर कार की जिसमें 310 लीटर अवैद विदेशी शराब बरामत की गई है बिहार में शराब बंध है आपको पता ही होगा जो गाड़ी पकड़ी गई है बिहार में स्विफ्ट डिजायर वे पलवल के पलिस अधिक्षक के नाम है पलवल के पलिस अधिक्षक के नाम दर्ज है वे गाड़ी स्विफ्ट डिजायर जो आज भी ट्रांस्पोर्ट विभाग के कांगजों में जब दिखा जाएगा तो SSP पलवल के नाम दर्ज करा रही है लेकिन बड़ी बात ही है कि वे गाड़ी पलिस विभाग ऐक्षन में निलाम कर चुका है और आज नहीं लगवग दोवर्श पूर्व यानि कि दो वर्ष पूर्व जिस गाड़ी को पुलिस ने आॉक्षन में निलाम कर दिया था स्विफ डिजायर कार को जिसका नंबर है HR 30K, HR 30K, 0111, 0111 उस गाड़ी में शराब की तसकरी की जा रही थी बड़ी बात यह है कि जो लोग उस कार को अब चला रहे थे उन्होंने उस गाड़ी को उस स्विफ डिजायर कार को अभी तक भी अपने नाम पे सरकारी कागजों में दर्ज नहीं कराया था और इसके चलते बिहार के अरवल पुलिस ने अब उस गाड़ी को जब जब्त किया उसमें से शराब बरामत की तो मुकदमा अभी अग्यात के खिलाफ दर्ज किया गया है खुलासा हुआ उस कार के दुरगटना ग्रस्त होने के बाद यानि कि बिहार के अरवल में जो एससपी के नाम से दर्ज है कार वहे उसमें की शराब भरी होई थी वहे कार एक ट्रेक्टर ट्रॉली से टकरा गई दुरगटना ग्रस्त हो गई कार में सवार लोग भाग गए पुलिस को सूचना मुले मिली बिहार पुलिस को बिहार पुलिस ने दबिश दी कार की तलाशी ली गई तो कार के अंदर लाल रंग के कार्टन्स में शराब की बोतले मिली तीन सो दस लीटर शराब बताई गई है कार पलवल की पुलिस अधिक्षक के नाम पर कागजों में दर्ज है जब इस बारे में हमने पलवल के पुलिस अधिक्षक से बात की तो उन्होंने बड़स पष्ट बताया कि कार को आउक्षन में बेचा जा चुका है अब बिहार पुलिस तो जाच करेगी पलवल पुलिस भी इस बात की जाच करेगी की कार को आउक्षन में किस ने खरीदा था और उसने खरीदने वाले ने यानि की कार को अपने नाम क्यों नहीं कराया खेर जाच का विशे तो है लेकिन एक बारगी मामला बड़ा अटपटा और बड़ा संगीन सा लगा अब पुलिस की तफ्तीश में पुलिस की जाच में जब सब कुछ सामने आएगा